हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Sanmay Prakash और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल Sarkari job news. कई महत्वपूर्ण क्वेश्चन हैं, एक एक करके सब पर चर्चा करेंगे, तमाम क्वेश्चंस पे और भी क्वेश्चन है उस पर बात करेंगे। ठीक है, तो शुरू करते हैं। और हाँ, जनवरी से लेकर अगस्त तक का अब तक का तमाम current affairs अवेलेबल है। ये वीडियो अगर आपने नहीं देखा है देखना ज़रूर, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं उसका लिंक दे दूंगा। ओके, तो शुरू करते हैं और पहला क्वेश्चन लेते हैं। रूस के चंद्र मिशन का नाम बताएं जिसे भारत के Chandrayaan 3 से पहले चांद पर लैंड के लिए लॉन्च किया गया है। आंसर होगा Luna 25। ठीक है, न्यूज़ देख रहे हैं आप, Luna 25 ये लॉन्च किया गया है सोयोज 2 रॉकेट के ज़रिए। इससे रिलेटेड क्वेश्चन मतलब इस तरीके से भी पूछा जा सकता है कि रूस ने 47 ईयर के बाद चांद पर मिशन भेजा तो इसका नाम क्या है, तो वही आंसर होगा Luna 25। ठीक है, तो 47 ईयर के बाद, हालांकि उस समय 47 ईयर पहले तो उसका जो अस्तित्व था वो सोवियत संघ के रूप में था, तो उसने अपना मिशन ये भेजा है Luna 25, 10 अगस्त को लॉन्च किया है और ये 5 दिन में ही चांद तक पहुंच जाएगा और इसके बाद 7 से 10 दिनों तक चांद का चांद के ऑर्बिट में चक्कर लगाएगा और फिर 21 या 22 अगस्त को चांद की सतह पर उतर जाएगा। कहाँ पर उतरेगा? उसी जगह पर या उसी जगह के आसपास जहाँ पर Chandrayaan 3 को लॉन्च उतरना है, लैंड होना है, सॉफ्ट लैंडिंग करनी है Chandrayaan 3 को, यानी दक्षिणी ध्रुव के पास। ठीक है, अच्छा इसको समझते हैं कि Chandrayaan 3 को लॉन्च होने के बाद काफ़ी दिन लगेंगे वहाँ उतरने में और रूस का जो मिशन है चंद्रमा का वो जल्दी कैसे पहुँच रहा है वो समझते हैं। ओके, बेसिक चीज़ें समझना ज़रूरी है। देखिए, Chandrayaan 3 को लॉन्च किया गया था 14 जुलाई को। ठीक है, तो 14 जुलाई को जब लॉन्च किया गया तो वो इस ऑर्बिट का, यानी पृथ्वी के ऑर्बिट में वो घूमता रहा। क्यों? क्योंकि इसका जो ग्रेविटेशनल फोर्स है ना, उसका यूज़ किया उसने और करते करते अपना मोमेंटम बनाते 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 थोड़ा सा अपने इंजन का हल्का सा यूज़ किया और फिर आगे बढ़ा, फिर आगे बढ़ा और फिर जब एक मोमेंटम ले लिया Chandrayaan 3 ने, उसके बाद उसके इंजन ने थोड़ा सा पुश किया और सीधे वो ऑर्बिट में पहुंच गया। कहाँ पर? ये चंद्रमा के ऑर्बिट में। और फिर इस ऑर्बिट में चंद्रमा का जो गुरुत्वाकर्षण है, ग्रेविटेशनल फोर्स है, उसका यूज़ करते हुए वो चक्कर लगाते लगाते बहुत कम ईंधन में और वो इसके बेहद नज़दीक आएगा, उसके बाद वो लैंड कर जाएगा। तो इसमें क्या होगा, इसमें फ्यूल और जो रॉकेट की कैपेसिटी है वो कम होने के बावजूद हम लोग वहाँ तक अचीव कर जाएंगे। अब हुआ क्या है, यहाँ पर जो रूस की स्पेस एजेंसी है, क्या नाम है उसका, रॉस्कोस्मोस, तो उसने जो लॉन्च किया है इस मिशन को, और उस मिशन का नाम क्या है, मिशन का नाम है Luna 25। तो उसमें बहुत ताकतवर रॉकेट लगा हुआ है, सोयोज 2 ओके, तो उसने क्या वहाँ से लॉन्च किया इसने 10 तारीख को, और लॉन्चिंग के बाद आधा मतलब इस ऑर्बिट में करीब हाफ ही इसने चक्कर लगाया और उसके बाद इस रॉकेट ने पुश कर दिया। रॉकेट हालांकि उतर गया, नीचे चला गया, लेकिन उसका जो क्रायोजेनिक इंजन है वो थोड़ा पावरफुल था और उसमें काफ़ी फ्यूल है। वो उसने क्या किया, यहाँ केवल 5 दिन में ही ये यहाँ पर पहुँच जाएगा और फिर ये कुछ दिन चक्कर लगाकर और यहाँ पर 21 या 22 अगस्त को ये लैंड कर जाएगा चांद के दक्षिणी ध्रुव पर। ठीक है, तो ये अंतर है। भारत ने बहुत कम खर्च में ये अपना अभियान लॉन्च किया है, इसलिए वो मोमेंटम लेते लेते गुरुत्वाकर्षण का उपयोग करते करते वहाँ पहुँचा और वहाँ पर ये लैंडिंग करेगा। लेकिन रूस ने क्या किया, रूस ने उसका बहुत ज़्यादा खर्चीला अभियान और उस खर्चीले अभियान की वजह से वो तुरंत पहुंच गया। ऐसे ही अमेरिका भी करता है, यहाँ से उड़ता है और सीधे पहुंच जाता है चांद तक। अमेरिका अपना मिशन लॉन्च करता है और फिर वहाँ पर जाकर वो लैंड कर जाता है। मतलब उसके जो पिछले मिशन रहे हैं वो इस तरह से रहे हैं। ओके, तो ये अंतर है इंडिया और तमाम देशों का। इंडिया कम खर्च में ये काम कर रहा है। ठीक है, तो एक महत्वपूर्ण बात है जो समझना ज़रूरी था। और इंडिया का Chandrayaan 3 जो है वो पहुंच चुका है चांद के ऑर्बिट में। ओके, अच्छा, एक और सवाल होता है कि क्या रूस ने क्या होड़ की है इंडिया के साथ इसमें यहाँ पहुँचने के लिए, क्योंकि इंडिया पहुँचने वाला था और उसी वक्त मतलब ये जो दक्षिणी ध्रुव है इस जगह पर अभी तक किसी भी देश ने लैंडिंग नहीं की है और इंडिया ये रिकॉर्ड बनाने वाला था, लेकिन उससे पहले रूस वहाँ पर पहुँच जाएगा। संभावना है अगर सक्सेसफुल होता है तो। तो रूस का जो, रूस की जो एजेंसी है, अंतरिक्ष एजेंसी है रॉस्कोमॉस, तो उसका ये कहना है कि नहीं, हमारा कोई कंपटीशन नहीं है, हमारी तो योजना काफ़ी पहले से थी, कई साल पहले की थी, लेकिन चूँकि विशेषज्ञों का ये कहना है कि चूँकि रूस ने जो अटैक किया था यूक्रेन पर, युद्ध हुआ, उसके बाद यूरोपीय स्पेस एजेंसी ने रूस को मदद देनी बंद कर दी थी, इसलिए वजह से उसे काफ़ी टाइम लगा और अब वो उसने लॉन्चिंग की है। तो यहीं पर दोनों उतरेंगे और रूस ने ये कहा है कि Chandrayaan 3 और इसका कोई टक्कर नहीं होगा क्योंकि दोनों इसी जगह पर अलग-अलग उतरेंगे। ठीक है, तो ये एक महत्वपूर्ण बात है। चलिए दोस्तों अब आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं। ठीक है, तो क्वेश्चन होगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन, भारत सरकार ने भी Havana Syndrome की जांच करवाने का फैसला किया, तो ये क्या है? आंसर होगा रहस्यमय आवाज से बीमार होना। इसको क्या कहते हैं? इसको कहते हैं Havana Syndrome. न्यूज़ देख रहे हैं आप, ठीक है। तो भारत सरकार यानी केंद्र सरकार Havana Syndrome की भी जांच करेगी। दुनिया के कई देश इस मामले को जांच कर रहे हैं और इंडिया ये पता लगाएगा कि कोई बीमारी, ये, ये कोई बीमारी है या कोई गुप्त हथियार है। ठीक है, हुआ यह है कि कर्नाटक हाई कोर्ट ने 27 जुलाई को केंद्र सरकार से पूछा था कि क्या आप ये जांच कर रहे हो क्या?
तो केंद्र सरकार ने कहा कि हाँ हम जांच करें, तो फिर कर्नाटक हाई कोर्ट ने ये कहा कि तीन महीने में Havana Syndrome से संबंधित संभावनाओं की जांच करें। ओके, अब सवाल ये है कि क्या है Havana Syndrome. देखिए, Havana Syndrome का प्रभाव अमेरिकी अधिकारियों और डिप्लोमेट ने महसूस किया है अब तक, और भारत में भी महसूस किया है अमेरिका के अधिकारियों ने। और आशंका है कि ये जो आवाज़ है वो हाई फ्रिक्वेंसी माइक्रोवेव ट्रांसमिशन के जरिए टारगेट तक पहुंचाया जाता है, वहाँ तक भेजा जाता है। लेकिन अभी पता नहीं चला है एक्चुअल में कि ये सचमुच में माइक्रोवेव ट्रांसमिशन से भेजा जा रहा है, आवाज़ भेजी जा रही है, या क्या क्या है ये आवाज़, कहाँ से आ रही है आवाज़। तमाम जांच हुई है लेकिन इसमें कुछ पता नहीं चला है। इसमें कैसी आवाज़ सुनाई देती है? भन बनाहट की आवाज़ सुनाई देती है, बर्तन के रगड़ने जैसी आवाज़ होती है या सुअर के चीखने जैसी आवाज़ सुनाई देती है, और जो मतलब जैसी शिकायतें आई हैं। ओके, और इस आवाज़ का कोई सोर्स पता नहीं चला। दोनों हाथों से अगर कान बंद भी कर लिए जाए तब भी ये आवाज़ धीमी नहीं होती, और लंबे समय तक आवाज़ सुनने की वजह से लोग बीमार हो जाते हैं और उनमें बेहोशी, चक्कर आना, सिर दर्द, उल्टी जैसे लक्षण दिखाई देते हैं और कई लोगों की तो याददाश्त तक चली जाती है। ठीक है, हालांकि ये सब मामले जो है ना वो अमेरिकी अधिकारियों या अमेरिकी जो डिप्लोमेट्स हैं उन सब के साथ ये सब हुआ है। किसी इंडियन के साथ अभी तक ऐसा कोई मामला देखा नहीं गया। इंडिया में भी हुआ है, लेकिन वो भी अमेरिका के जो सीआईए का चीफ है उसके साथ ये हुआ था। ओके, उसके बारे में भी आगे बताते हैं। सवाल है कि नाम क्यों पड़ा Havana Syndrome. देखिए, अमेरिका का एक पड़ोसी देश है क्यूबा। एक बार मैप के थ्रू भी चलते हैं। इधर प्यारा भारत था, ये अमेरिका रहा। अमेरिका के पास ये है क्यूबा, यहाँ पर इस जगह पर पड़ोसी देश है उसका। तो दोनों के बीच में बड़ी खटपट रहती थी। तो हुआ ये कि जब बराक ओबामा राष्ट्रपति बने थे उसके बाद उन्होंने रिश्ते बहाल किए थे, बेहतर किए थे, और फिर वहाँ पर डिप्लोमेट्स वहाँ तैनात हुए थे, गए थे वहाँ। लेकिन दो साल के बाद ही अमेरिका ने तमाम डिप्लोमेट्स को वापस बुला लिया था। अधिकारियों ने शिकायत की, जो डिप्लोमेट्स थे उन सब ने, कि उनको अजीब सी कुछ आवाज़ सुनाई देती है और हवाना का जो दूतावास है वो ये रहा, और उन आवाज़ों को सुनकर बीमार पड़ गए, याददाश्त की समस्या आ गई। तो इसी वजह से ये नाम जो ना Havana Syndrome पड़ गया इसका, और धीरे धीरे कई देशों में ये आवाज़ सुनाई देने लगी। अब यहाँ सवाल होगा कि भारत में ये Havana Syndrome कब डिटेक्ट किया गया था? 2021 में एक ही बार डिटेक्ट किया गया, और उस वक्त अमेरिका के खुफिया एजेंसी यानी सीआईए, उसके डायरेक्टर विलियम बर्न्स वो दिल्ली के दौरे पर आए थे, और उस दौरान उनके साथ एक आए अमेरिकी अधिकारी ने भारतीय डॉक्टरों को ये बताया कि Havana Syndrome के लक्षण महसूस किया जा रहा है। मतलब सीआईए का चीफ, जो खुफिया एजेंसी का चीफ है अमेरिका का, उसे दिल्ली में भी ये सुनाई दिया।
और इसके अलावा कई और देशों में सुनाई दे चुका है तमाम अमेरिकी अधिकारियों को, जैसे चीन के ग्वांगझू में 2018 में, अमेरिका में खुद ही वाशिंगटन डीसी में 2019 में, 2020 में, दिल्ली के अलावा ऑस्ट्रेलिया के वियना में, जर्मनी का की राजधानी बर्लिन में, वियतनाम के हनोई में, सर्बिया के बेलग्रेड में, वहाँ भी ये सब आवाज़ें सुनाई दे चुकी हैं। और ये सब ज़्यादातर आवाज़ें सुनाई देती हैं और इसका इफ़ेक्ट अमेरिकी अधिकारियों को होता है। ठीक है, तो ये आशंका है कि कहीं ये कोई माइक्रोवेव के ज़रिए टारगेट तक कोई साउंड पहुंचाया जा रहा है और उससे लोगों को बीमार किया जा रहा है, उस ख़ास व्यक्ति को बीमार कर दिया जा रहा है या उस ग्रुप को बीमार कर दिया जा रहा है। ठीक है, अच्छा, Havana Syndrome की जांच काफ़ी हो रही है, पूरी दुनिया में हो रही है। और एक अमेरिकी साइंटिस्ट थे, आ, उनका नाम था एलन एच फ्रे। उन्होंने कुछ रिसर्च किया था और काफ़ी पहले 1962 में ही, तो फ्रे इफ़ेक्ट उन्होंने एक बताया था। उसमें एक ऐसे इलेक्ट्रो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एनर्जी पर कैसे साउंड को एक झिंगुर की तरह आवाज़ पहुंचा देना, दूर तक पहुंचा देना, और उसके कारण जो तमाम इफ़ेक्ट होता है, सिर दर्द, उल्टी और मानसिक समस्या, ये सब होती है। ठीक है, तो अब जब भी ये आवाज़ सुनाई देती है तो इसके सोर्स का पता लगाया जाता है, लेकिन पता लगता ही नहीं है अभी तक। और अभी ऐसी ही बस ये चर्चा है या संभावना जताई जाती है कि कोई माइक्रोवेव हथियार हो सकता है जिससे ऐसा किया जा रहा है। अमेरिका इस पर रिसर्च कर रहा है, लेकिन उससे भी अभी तक मतलब जो तमाम रिकॉर्ड हैं उसमें अभी तक पता नहीं चला है कि क्या है ये। ओके, तो अब इंडिया भी इस मामले में अपनी तरफ से इंडिया ने कहा है कि हम इसकी जांच कर रहे हैं और हाई कोर्ट ने कहा कि तीन महीने में आप बताइए क्या स्थिति है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन। अच्छा, ये इस तरह के क्वेश्चन आ सकते हैं आपके लिए एग्जामिनेशन में, Havana Syndrome क्या होता है। ओके, तो अगला क्वेश्चन लेते हैं। उससे पहले इन्फॉर्म कर दूं कि जो भी मैं बता रहा हूं ना वो हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में पीडीएफ अवेलेबल है, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप चेक कर सकते हो, वहां से डाउनलोड कर सकते हैं आप। और एक मेंबरशिप प्लान भी है, बहुत मामूली सी रकम है, एक साल तक आपको current affairs का पीडीएफ मिलेगा अभी से तीन सौ पैंसठ दिनों तक, और पिछले भी मिल जाएंगे आप। कौन से कौन से पीडीएफ होंगे तो weekly होगा, monthly, quarterly, yearly, ये सब पीडीएफ होंगे। और कई तरीके के, जैसे one liner, MCQ, MCQ with notes, और साथ में वीडियो का लिंक भी होगा, ताकि उस चीज़ को जब आप पढ़ रहे हो और विजुअली देखना चाहते हैं तो क्लिक किया और वीडियो ओपन हो जाएगा। ओके, और हाँ, इसी के साथ मुफ्त में तमाम एग्जामिनेशन के लिए test series भी अवेलेबल है, चाहे यूपीएससी हो, BPSC हो, Bihar Teacher एग्जामिनेशन BPSC का है उसका भी हो, दिल्ली पुलिस है, एसएससी के तमाम, यूपी ट्रिपल एस सी का पीईटी एग्जामिनेशन और तमाम एग्जामिनेशन के test series भी हैं इसी मेंबरशिप के जरिए। ठीक है, बहुत मामूली सी रकम है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं उसका लिंक दे दूंगा। तो अगला क्वेश्चन होगा, अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है? आंसर होगा 12 अगस्त को। समाज में युवाओं के विकास, सुरक्षा, इन सबको ध्यान में केंद्रित करते हुए ये दिवस मनाया जाता है, अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस। संयुक्त राष्ट्र महासभा ने इसको उन्नीस सौ निन्यानवे में घोषित किया था इस दिवस को। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन, चुनाव आयुक्तों के चयन समिति से सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को हटाकर किसे शामिल करने के लिए केंद्र सरकार ने राज्यसभा में विधेयक पेश किया है? आंसर होगा प्रधानमंत्री द्वारा नामित कैबिनेट। देखिए, 3 सदस्यीय कमेटी है, उसके बारे में बताते हैं, क्वेश्चन ले लेते हैं। इससे रिलेटेड न्यूज़ भी देख रहे हैं आप कि सीजेआई को उस पैनल से रिमूव करने के लिए बिल पेश किया गया है संसद में, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को। तो इससे रिलेटेड क्वेश्चन लेते हैं, मतलब नंबर हमने चेंज नहीं किया है, नंबर वही रखा है क्योंकि एक ही मुद्दा है, 4 नंबर ही क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन इस तरह से भी हो सकता है कि राज्यसभा में पेश हुए विधेयक में मुख्य चुनाव आयुक्त और चुनाव आयुक्तों के चयन का अधिकार इनमें से किस कमेटी को देने का प्रावधान है? तो आंसर होगा इसका प्रधानमंत्री, ठीक है, पीएम, लोकसभा में नेता प्रतिपक्ष और प्रधानमंत्री द्वारा नामित कैबिनेट मंत्री। इससे पहले क्या था? इससे पहले देखिए सुप्रीम कोर्ट ने एक ऑर्डर जारी किया था। कब? मार्च में। मार्च में ऑर्डर जारी किया था, उसमें ये कहा था कि सरकार अपने मन मर्जी किसी को नियुक्त नहीं कर सकती है, तो उसके लिए एक चयन कमेटी होनी चाहिए। नियुक्ति तो राष्ट्रपति करते हैं, राष्ट्रपति करती हैं कहिए अभी तो सरकार की सलाह पर। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि अपने मन से किसी कोई भी सलाह नहीं दे देनी है, एक कमेटी होनी चाहिए। तो उसमें उसने क्या किया था सुप्रीम कोर्ट ने कि एक कमेटी बनाई थी 3 लोगों की, उसमें प्रधानमंत्री, लोकसभा में नेता प्रतिपक्ष और चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया थे। लेकिन अब सरकार ने कहा कि नहीं, हम इसको पैनल को ही बदलना चाहते हैं और एक नया विधेयक लेकर आई और उसमें उनकी जगह सीजेआई की तरह प्राइम मिनिस्टर के द्वारा नामित कैबिनेट मंत्री हो जाएगा। तो इस पर सवाल उठ रहे हैं। एक तो ये बात हो रही है कि कहीं सवाल ये भी है कि जब बहुमत हो जाएगा प्रधानमंत्री और उन्हीं के द्वारा नामित कैबिनेट मंत्री का, तो फिर बहुमत हो जाएगा तो किसी को भी सरकार अपॉइंट कर सकती है, सरकार कह सकती है राष्ट्रपति से कि इनको अपॉइंट कर दिया जाए, क्योंकि बहुमत 2 लोगों का है। लोकसभा में नेता प्रतिपक्ष वो कुछ कहते रह जाएंगे लेकिन बात नहीं मानी जाएगी। ओके, दूसरा एक ये भी बात कही जा रही है कि चूँकि चुनाव आयोग में, चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति में जुडिशरी का इन्वॉल्वमेंट नहीं होना चाहिए। तो इसलिए सरकार ने क्या किया है कि एक नया विधेयक लेके आई है और कहा है कि ये सब होंगे, प्राइम मिनिस्टर, लोकसभा नेता प्रतिपक्ष और प्राइम मिनिस्टर के द्वारा नामित कैबिनेट मंत्री। हालांकि विपक्ष ने इस पर काफ़ी तीखी प्रतिक्रिया दी है और देखते हैं आगे क्या होता है। अभी तो राज्यसभा में ये पेश हुआ है और आगे जो भी होगा। अब सवाल है कि संविधान में क्या प्रावधान है। देखिए, संविधान के अनुच्छेद 324(2 के अनुसार मुख्य चुनाव आयुक्त और चुनाव आयुक्त राष्ट्रपति के द्वारा कानून के आधार पर मतलब नियुक्ति की जानी चाहिए उनकी, ठीक है, नियुक्ति। हालांकि अभी तक कोई कानून नहीं था, सरकार मतलब अभी भी अभी तक किसी भी गवर्नमेंट ने कानून नहीं बनाया था। तो कानून नहीं बनाए जाने की वजह से क्या होता है, सुप्रीम कोर्ट ने मार्च में ये आदेश दिया था कि एक तीन लोगों की कमेटी बनाई जाए, उसमें प्राइम मिनिस्टर, नेता प्रतिपक्ष लोकसभा के और सीजेआई होते। लेकिन अब सीजेआई का नाम हटाया जा रहा है, ये कोशिश हो रही है, ठीक। अगर सवाल हो कि अभी मुख्य निर्वाचन आयुक्त कौन है, चीफ इलेक्शन कमिश्नर कौन है इस देश के, तो उनका नाम है राजीव कुमार, ठीक है। राजीव कुमार सीईसी हैं और दो जो इलेक्शन कमिश्नर हैं वो एक अनूप चंद पांडे और अरुण गोयल हैं। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं। ई पास के जरिए यानी इलेक्ट्रॉनिक पास के जरिए सुप्रीम कोर्ट में प्रवेश के लिए चीफ जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ ने किस वेबसाइट को लॉन्च किया है? आंसर होगा सुस्वागतम, ठीक है। क्या है? सुस्वागतम। तो एक वेब आधारित ये मोबाइल फ्रेंडली एप्लीकेशन है और उसके ज़रिए अगर कोई व्यक्ति सुप्रीम कोर्ट परिसर में जाना चाहता है तो वो इलेक्ट्रॉनिक पास यानी ई पास बनवा सकता है। पहले क्या था, बहुत लंबी लाइन लगती थी, कपा कतार लगते थे लंबी लंबी लाइनों के, तो उससे अब आसानी हो जाएगी कि क्यूआर कोड के ज़रिए, मतलब एक क्यूआर कोड सुस्वागतम वेबसाइट के ज़रिए जारी हो जाएगा और फिर आप एंट्री कर सकते हैं उसमें, सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया। अगला क्वेश्चन लेते हैं, किस राज्य सरकार ने इंदिरा गांधी मुफ्त स्मार्टफोन योजना 2023 में शुरू किया? 2023 को शुरू किया, ठीक। आंसर का इसका राजस्थान। ओके, इस योजना के तहत यही होगा कि राजस्थान में जो महिलाएं हैं, खासतौर पर जो गरीब महिलाएं हैं, विधवा महिलाएं हैं, तलाकशुदा महिलाएं हैं, उन सबको फ़ोन मिलेगा मुफ्त में, इंटरनेट भी मिलेगा और वॉइस कॉल की सेवाएं भी प्रदान की जाएंगी, ठीक है। तो राजस्थान, वहाँ के मुख्यमंत्री हैं अशोक गहलोत, गवर्नर हैं कलराज मिश्र और राजधानी है जयपुर। देखिए वहाँ चुनाव होने वाला है आगे आने वाले वक्त में, तो ढेर सारी स्कीम्स और योज मतलब तमाम योजनाएं लॉन्च हो रही हैं।
अगला क्वेश्चन लेते हैं, केंद्र सरकार ने लिम्फेटिक फाइलेरियासिस बीमारी को किस वर्ष तक भारत से समाप्त करने का लक्ष्य बनाया है? आंसर होगा 2027 तक। ठीक है, न्यूज़ देख रहे हैं आप, 2027 तक इसे, यानी कहिए इसको फाइलेरिया, तो उसको समाप्त करने के लिए या उन्मूलन करने के लिए ये सरकार ने तय किया है डेडलाइन। और इसको आम भाषा में इस बीमारी को हाथी पाँव भी कहा जाता है। इसमें क्या होता है, पैर जो है ना वो मोटे हो जाते हैं, काफ़ी फैले हो जाते हैं। तो ये बीमारी कैसे होती है? ये बीमारी दरअसल एक मच्छर के काटने की वजह से होती है और वो परजीवी होता है मच्छर में और वो शरीर में प्रवेश कर जाता है, उसकी वजह से पैर जो है ना वो हाथी के जैसे काफ़ी मोटे हो जाते हैं। ओके, तो ये अभियान कहाँ कहाँ चलेगा? असम, बिहार, छत्तीसगढ़, झारखंड, कर्नाटक और महाराष्ट्र के 81 डिस्ट्रिक्ट में, जहाँ पर ये बीमारी जो है ना फाइलेरिया वो है। अगला क्वेश्चन लेते हैं, F I S U world university games 2023 में भारतीय खिलाड़ियों ने कुल कितने मेडल जीते हैं? आंसर होगा 26, 26 मेडल टोटल जीते गए। चीन में आयोजित किया गया था ये, चीन के चेंगदू में। ठीक है, तो भारतीय खिलाड़ियों ने तीरंदाजी, एथलेटिक्स, बैडमिंटन, तलवारबाजी, जूडो, शूटिंग, तैराकी, टेबल टेनिस, इन सब जो बॉल, वॉलीबॉल, टेनिस, इन सब में पार्टिसिपेट किया। हालांकि वुशु टीम जो है ना वहाँ नहीं गई क्योंकि नत्थी वीज़ा का विवाद हो गया था, उसकी वजह से नाम वापस लेना पड़ा था। ओके, तो ये जो एफ यू एस यू है ना, इसका फुल फॉर्म क्या होता है? इसका फुल फॉर्म होता है international university sports federation. Okay, अब ये मत कहना कि आप एफ का मतलब अलग हो जाता है, एस आई एस यू तो अलग हो गया, और डिटेल जो है नाम वो इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी स्पोर्ट्स फेडरेशन है। कई बार फ्रेंच शब्द में जो है ना नाम अलग हो जाते हैं, तो जिन देशों के द्वारा शुरुआत की जाती है वो नाम उसी तरीके से हो जाते हैं। ठीक है, जैसे फीफा का नाम है तो फीफा का नाम जो है ना वो फ्रेंच में अलग ही है, तो वहाँ फीफा पर फ्रेंच का प्रभुत्व रहा है पहले, तो इसलिए नाम वैसा है। तो यहाँ एफ आई एस यू है, इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी स्पोर्ट्स फेडरेशन ये कहेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और उसी से रिलेटेड क्वेश्चन लेते हैं। F I S U world university games 2023 में भारतीय खिलाड़ियों ने कितने गोल्ड मेडल जीते हैं? आंसर होगा 11। 11 गोल्ड मेडल इंडिया ने जीते हैं। तो 11 गोल्ड हो गए, 5 सिल्वर हो गए और 10 जो है ना वो ब्रॉन्ज मेडल जीते गए हैं। ओके, और अगर पदक तालिका देखेंगे तो आप देख रहे हैं पदक तालिका में इंडिया का स्थान 7वां है। टोटल तो 26 है, लेकिन चूंकि गोल्ड मेडल में हमने थोड़ी बेहतर स्थिति रखी है 11 गोल्ड, तो इसलिए हमारा सेवन्थ पोजीशन आ गया है। तो, तो इंडिया ने 11 गोल्ड मेडल, 5 जो है वो सिल्वर और 10 ब्रॉन्ज मेडल जीते हैं इस कंपटीशन में।
चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं। स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया यानी साई ने किस अभियान के तहत हल्ला बोल नामक एक शॉर्ट मूवी सीरीज की शुरुआत की? आंसर होगा चीयर फॉर इंडिया। क्या है? Cheer for India. तो आने वाले हफ्तों में साई यानी एस ए आई की कुल 12 लघु फिल्मों पर शॉर्ट फिल्में रिलीज करने का उनका प्लान है और उद्देश्य यही है कि जो एशियाई गेम्स हैं उनमें जो पार्टिसिपेट कर रहे हैं एथलीट उनको प्रेरित करना और जो आम युवा हैं उनको खेल में करियर बनाने के लिए प्रोत्साहित करना। ठीक है, तो दोस्तों ये था इंपॉर्टेंट current affairs. कल फिर मिलेंगे ताज़ा तरीन कंटेंट के साथ और कल का बहुत ही महत्वपूर्ण, आ, जो सेशन होने वाला है, वजह यह है कि सरकार ने बहुत सारे कानूनों का, आ, या फिर कहें बहुत सारी चीज़ों का नाम बदलने का फैसला किया। ठीक है, जैसे आईपीसी का नाम बदलने का फैसला किया है, सीआरपीसी का नाम बदलने का फैसला किया और भी कई चीज़ें हैं, उन सब के बारे में बताएंगे आपको। ओके, देखिएगा ज़रूर और जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया ज़रूर कर लें, बेल आइकन दबाएंगे तो नोटिफिकेशन आपको वक्त पे मिल पाएगा।